नमस्कार दोस्तों, stock market studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूँ। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। तो चलो देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। फर्स्ट जो कंपनी है जिसका नाम है पीबी फिनटेक लिमिटेड। तो PB fintech limited basically policy bazaar dot com, आप इस कंपनी को जरूर जानते होंगे। बहुत सारे लोग पीबी फिनटेक को जानते नहीं है, तो पॉलिसी बाजार को बहुत लोग जानते ही हैं। तो इस कंपनी के बारे में आज डिस्कशन करूंगा कि इस कंपनी के ऊपर जो अपडेट है, कंपनी फिर से लाइफ टाइम हाई को ब्रेक करने के लिए कोशिश कर रहा है। तो किस तरीके से रीबाउंस किया इलेक्शन के बाद, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। उससे पहले कुछ पॉइंट्स आपके साथ सबसे पहले आपको जो डिस्कशन करूंगा वो है कंपनी का वैल्यूएशन। बहुत सारे लोगों का मन, मन में डाउट है, क्या इस हाई लेवल को ब्रेक करने का कोशिश कर रहा है, क्या इस जगह पे बाई करना सही होगा। तो उसके लिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं, कंपनी के अगर पी रेशियो के बारे में बात करूं तो कंपनी के पी रेशियो 950 से आ, गिर के अभी आ चुके हैं 900 तक। इसका एवरेज पी रेशियो निकल के आ रहा है करीबन 900 के आसपास। तो एक्चुअली पीबी में पी मतलब पी रेशियो में थोड़ा सा एडजस्टमेंट प्रॉब्लम है, फिर भी मैं जरूर कहूँगा अगर पी रेशियो इस तरीके से रहे तो कंपनी का वैल्यूएशन बहुत हाई है और कंपनी का आर ओ सी आर में कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है। मान लेता हूँ डेप्थ जीरो है, कंपनी का इनकम अच्छा है और अच्छा मतलब पॉजिटिव है और कंपनी का प्रोमोटर के पास जीरो होल्डिंग है। अभी क्वार्टर रिजल्ट के बारे में बात करूँ तो इस बार कंपनी सेल्स अच्छा खासा किया। फर्स्ट टाइम कंपनी फोर डिजिट तक खुद के सेल्स को लेके गए। अभी मज़ेदार बात आपको बता दूँ, कंपनी के सेल्स के साथ साथ कंपनी के नेट प्रॉफिट के बारे में बात करूँ तो जो कंपनी लॉस मेकिंग कंपनी था वो आज प्रॉफिट में कन्वर्ट हुए और इस प्रॉफिट में कन्वर्ट होने के कारण कंपनी के ऊपर मैंने एक ट्रेड लिया था, उस ट्रेड तो टारगेट अचीव हो चुके हैं। तो ट्रेड मैंने किस बेसिस में लिया वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल कंपनी के ट्रेड के बारे में मैं चर्चा करूंगा। तो सबसे पहले मैं टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स के ऊपर बात करूंगा। तो आप देख सकते हैं कंपनी के ऊपर जब मैंने ट्रेड लिया था कुछ इस तरीके से पैटर्न क्रिएट हुआ था। पहले क्या बना, कब बना, उसके बाद दो बार हैंडल पैटर्न क्रिएट करे, फाइनली यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ और सिर्फ 136 दिनों के अंदर अंदर कंपनी जो प्रॉफिट दिया करीबन 56%। एक शानदार तरीके से कंपनी प्रॉफिट जनरेट करके दिया। और इसके बाद कंपनी के ऊपर बहुत सारे लोगों का कमेंट्स है कि क्या इस कंपनी फिर से इस लेवल से हाई लेवल तक जा सकते हैं, क्या से बाउंस बैक कर सकते हैं। उसके लिए बता दूं कंपनी के ऊपर जो सिचुएशन बना है अभी, देखिए कंपनी एक रेंज के ऊपर काम कर रहा है, मतलब कंपनी एक ही रेंज के ऊपर कंपनी अभी ट्रेड करना स्टार्ट कर चुकी है। इस रेंज को जब ब्रेकआउट करेगा तो एक बड़ा सा धमाका फिर से हो सकता है, क्योंकि जो लॉस मेकिंग कंपनी था वो प्रॉफिट में आया है। फिर भी मैं अभी इस कंपनी के ऊपर फ्रेश फ्रेश कुछ एंट्री नहीं लेने वाला हूँ, क्योंकि कंपनी का वैल्यूएशन मुझे बहुत हाई लगा। इस बेसिस में मैं थोड़ा सा इंतजार करूंगा। आपके क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है बंधन बैंक। तो बंधन बैंक बेसिकली बहुत सारे दोस्तों का कमेंट्स भी था बंधन बैंक के ऊपर अपडेट ले आने के लिए। तो सबसे पहले बता दूं कंपनी का जो वैल्यूएशन है ऑब्वियसली सस्ते में देखने को मिला, क्योंकि कंपनी के पी रेशियो और industries P ratio same to same है।
अगर इस पी रेशियो के मैं प्रीवियस डेटा के हिसाब से कैलकुलेट करूँ तो एक टाइम कंपनी का पी रेशियो चला गया था 72 के आसपास, और वो भी कब, 2022 में। और आज इसका पी रेशियो कहाँ तक आ गया, कंपनी का पी रेशियो 14 तक आ चुके हैं। मतलब पी रेशियो अभी सस्ता हो चुके हैं। अभी सस्ते पी रेशियो के ऊपर क्या कंपनी के ऊपर कुछ डिसीजन लेना चाहिए? देखिए, बंधन बैंक कुछ दिनों से एक पॉजिटिवली जर्नी दिखा रहा है। अभी पॉजिटिवली जर्नी क्यों दिखा रहा है उसके पीछे रीज़न भी आपको बता दूँ। कंपनी के क्वार्टरली इस बार सेल्स मतलब रेवेन्यूज अच्छा खासा देखने को मिले। मान लेता हूँ कंपनी के इंटरेस्ट ज़्यादा देना देना पड़ा, उसके साथ साथ तो कंपनी सारे इंटरेस्ट और एक्सपेंस को मिटाने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट देखिए पहले बहुत शानदार हो रहा था। अभी लास्ट कुछ क्वार्टर्स में कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ थोड़ा सा कम हुआ और इस बार कंपनी का बहुत प्रॉफिट ग्रोथ कम हुई और यही कारण की वजह से शेयर में एक बिग फॉल देखने को मिला। अगर कंपनी के एनपीए के बारे में बात करूँ तो पहले एनपीए साढ़े तीन परसेंट के ऊपर चला गया था, आज वो एनपीए एनपीए घटाकर one point one one percent तक लेके आए लेके आए। मतलब कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो बहुत शानदार तरीके से परफॉर्मेंस को वो मतलब टर्न ओवर कर रहा है। क्योंकि देखिए कंपनी का प्रॉफिट कम हुआ, इसको देखकर बहुत सारे लोगों का डाउट होगा कि हाँ कंपनी तो बेकार है। हाँ ये बात आपको लग रहा होगा, ये बात सही भी है, मगर दूसरी बात ये भी है कि कंपनी का जो एनपीए है बहुत हद तक कम हो चुके हैं। क्योंकि एनपीए जितना कम होंगे उतना ही कंपनी पॉजिटिवली ग्रोथ कर पाएंगे। क्योंकि एनपीए का मतलब है नॉन परफॉर्मिंग एसेट, मतलब जो एसेट कंपनी का परफॉर्मेंस ही नहीं कर रहा है, मतलब जो लोन कस्टमर को दिया, जो लोन कस्टमर से बैंक उठा नहीं पाए, तो वही बैंक के लिए एनपीए बनेगा। तो जितना एनपीए कम होगा उतना ही कंपनी के लिए बेस्ट है। और मुझे इस कंपनी के ऊपर एज ए इन्वेस्टर बेसिस में बात करूँ तो मुझे बंधन बैंक के ऊपर जो गुड पॉइंट्स लगा, इस खराब टाइम में भी इंस्टीट्यूशन कोई माल बेचने के लिए तैयार नहीं है। पहले भी जितना होल्डिंग देख रखा था आज भी उतना होल्डिंग को लेकर आगे बढ़ रहा है। तो बेसिकली कंपनी के ऊपर अच्छा खासा यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिलेगा। तो बंधन बैंक के जो टेक्निकली चार्ट पैटर्न है उसके बारे में चर्चा करूँ तो मैं पहले ही बोल चुका हूँ, कंपनी जिस तरीके से करेक्शन हुआ वो दो तरीके से सपोर्ट को वो फेस करेगा। पहली सपोर्ट यहाँ पे है करीबन 182 के आसपास, इस लेवल से कंपनी ऊपर गए, उसके बाद धीरे धीरे करके नीचे आया और उसी लेवल को टच किया जो प्रीवियस स्ट्रांगली इसका सपोर्ट लेवल था। तो सपोर्ट को टच किया, उसके बाद बाउंस बैक करने का कोशिश तो कर रहा है, मगर मुझे नहीं लग रहा कि वो बहुत ऊपर जा पाएंगे, क्योंकि यहाँ पे जो टू हंड्रेड डेज मूविंग एवरेज का लाइन है, इसको टच करने के बाद फिर से वो वापस आ सकते हैं। तो अगर नीचे आए तो वो कहाँ तक आ सकता है? अगर नीचे आए तो एक सौ पचास रुपीज़ का जो लेवल है ये स्ट्रांगली एक बिग सपोर्ट है, क्योंकि इसी लेवल से कंपनी एक बिग बाउंस किया था, मतलब इसी लेवल कोविड के लेवल था और इस कोविड लेवल तक आकर टच कर सकते हैं। तो उसके बाद मैं आपके साथ वीडियो बनाकर शेयर करूंगा एक्चुअली कंपनी कौन सा लेवल में जाने वाले हैं। तो आई होप वीडियो में आपको जानकारी अच्छा मिला होगा। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में बात करूँ, उसका नाम है जाइडस लाइफ साइंस लिमिटेड। तो Zydus life science limited basically एक फार्मास्यूटिकल्स कंपनी है और इस कंपनी के जो शानदार अपडेट है वो मैं आपके साथ शेयर करूँ तो 1995 में कंपनी स्टार्ट हुआ था। कंपनी एक्चुअली फार्मास्यूटिकल्स इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं और बेसिकली कंपनी का जो मेन बिजनेस का नाम था वो कैडिला हेल्थ का नाम नाम से जाना जाता था। Under the मतलब एजेंसीज जो देखा जाए तो जाइडस ग्रुप के है और from the human turnover 250 crore 1995 में कंपनी टर्नओवर कर चुके थे। तो बेसिकली कंपनी एक बहुत शानदार कंपनी है और कंपनी फर्स्ट टाइम वन करोड़ को क्रॉस ओवर किया मार्केट के बेसिस में, मार्केट कैप के बेसिस में। तो कंपनी वैल्यूएशन के हिसाब से बहुत सस्ता है और कंपनी का R O C R O best है। कंपनी का एनुअली इनकम बहुत शानदार देखने को मिला और डेप्थ एकदम ना के बराबर है। तो कंपनी के सारे पॉइंट्स आपको पॉजिटिव दिखेगा, उससे भी कुछ गुड पॉइंट्स पॉजिटिव है। जैसे कंपनी के अगर पेयर कंपनी से कंपेरिजन करूँ तो आप देख सकते हैं जो फार्मास्यूटिकल जितने सारे कंपनीज है उनमें से सबसे ज़्यादा प्रॉफिट ग्रोथ इसी कंपनी के ऊपर देखने को मिलेगा और सेल्स का ग्रोथ भी ठीक है और कंपनी का आर भी बेस्ट है और डेप्थ भी कम है। मतलब जितने सारे कंपटीटर है उस बेसिस में कंपनी के टॉप फाइव कंपनीज का जो ग्रोथ है उनमें से सबसे ज़्यादा ग्रोथ जाइडस लाइफ साइंस के ऊपर ही देखने को मिलेगा। तो इसीलिए मैं इस कंपनी के ऊपर पॉजिटिवली देखता हूँ। दूसरी बात, कंपनी के बैलेंस शीट में एक चीज़ मुझे अच्छा लगा, जो लोग सोच रहे थे कि कंपनी का कर्जा बहुत ज़्यादा है, तो इस बार कंपनी कर्जे को एकदम ना के बराबर लेके आए। मतलब सात हज़ार आठ सौ अराउंड आठ हज़ार करोड़ का कर्जा था वो आठ सौ करोड़ तक लेके आए, मतलब टेन टाइम्स कंपनी कर्जे को कम किया। ये बिग बिग गुड पॉइंट्स है क्योंकि कंपनी का कर्जा कम होना मतलब गुड पॉइंट्स है। हाँ, बहुत सारे लोग ये भी सोच रहे होंगे कि रिजर्व बेचा होगा, फिक्स्ड एसेट को बेचकर कर्जा मिटाया होगा। बिल्कुल नहीं, फिक्स्ड एसेट जैसा था उससे बढ़ चुके हैं, रिजर्व जैसा था उससे मतलब टेन टाइम्स बढ़ चुके हैं, सॉरी मतलब डबल से भी ज़्यादा बढ़ चुके हैं। ये अच्छी बात है। दूसरी बात, अभी जो कंपनी के हाथ में कैश कर्जा है वो कर्जे को वो इजीली मिटा सकता है क्योंकि कंपनी के हाथ में ऑलमोस्ट 1100 करोड़ का कैश है। तो ओवरऑल हर दिशा से देखा है तो कंपनी एक पॉजिटिव व्यू के हिसाब से आगे बढ़ रहा है। बाकी एज ए इन्वेस्टर प्रमोटर से लेकर F S D S public के पास अच्छा खासा होल्डिंग्स देखने को मिलेगा और इसी होल्डिंग के बेसिस में कंपनी आगे बढ़ रहा है। अभी टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स के बारे में बात करूँ तो आप देख सकते हैं जाइडस लाइफ साइंस के ऊपर जब एक ट्रेड बना था तो एक शानदार ट्रेड बना था, एक शोल्डर बिग हेड, उसके बाद एक शोल्डर बना और फाइनल टारगेट अचीव हुआ बेस्ट तरीके से ब्रेकआउट और उसके बाद शानदार तरीके से टारगेट को अचीव किया। तो जो टारगेट अचीव हुआ 75 डेज में अराउंड 51% का टारगेट, तो बेस्ट तरीके से टारगेट यहाँ पे अचीव हुआ। तो आई होप इस वीडियो में कुछ नया कुछ सीखने को मिले। अभी फिलहाल के लिए इस कंपनी के ऊपर कोई फ्रेश एंट्री नहीं है क्योंकि जो रेंज यहाँ पे कंपनी क्रिएट किया है उस रेंज को मैं उस रेंज के बेसिस में एंट्री नहीं लूँगा। मुझे यहाँ पे एक एंट्री मिलेगा छोटा सा क्योंकि एक कप बनने जा रहा है और कप को कंप्लीट होने के बाद एक हैंडल पैटर्न अगर कंप्लीट करे तो एक बेस्ट एंट्री लेवल यहाँ पे मिल सकते हैं। तो बाकी आपकी क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में बात करूँ, उसका नाम है टाटा इलेक्सी। देखिए टाटा एक बार मैं लिख लेता हूँ, और यहाँ पे टाटा मोटर्स लिखा गया है, माफ़ी चाहता हूँ। टाटा इलेक्सी जिसके ऊपर गुड पॉइंट्स अपडेट है वो क्या है मैं आपको बता दूँ। कंपनी जल्द से जल्द आपको एक के बदले एक शेयर आपको बोनस के हिसाब से देने वाले हैं। तो जो लोग बोनस पाना चाहते हैं तो इस कंपनी के ऊपर इंतजार करिए, वेट करिए, आपको जल्द से जल्द बोनस मिलेगा। आई होप वीडियो में आपको जानकारी अच्छा मिला होगा। अगर मिला है तो चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।